Hello guys, welcome back to my channel Easy Learning with Himaal. So guys, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर एवरी ग्रेड स्टूडेंट, क्योंकि आपके इंग्लिश के एग्जाम में सेक्शन ए में आता है अनसीन पैसेज सॉल्व करना। तो आज मैं इस वीडियो में बहुत ईजिली आपको समझा दूंगा कि कैसे एक रीडिंग comprehension को सॉल्व करते हैं। तो बेसिकली मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगा, अगर आप उस टिप्स को फॉलो करोगे तो आप बहुत easily quickly reading comprehension solve कर लोगे और उसके साथ मैं आपको कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व करके दिखाऊंगा, जिससे कि आपका जो ये टॉपिक है वो बहुत ईजी हो जाए। Before that I would like to ask you कि आपके साथ ऐसा होता होगा कि अगर आप मैथ्स और साइंस के क्वेश्चंस कर रहे हो तो आपको एक राइट सोल्यूशन नहीं मिलता, या आप बीच में कभी स्टक हो जाते हो, ठीक है, आपको समझ नहीं आता है या आपसे आंसर्स नहीं होते। सो अब मैं आपको एक बहुत ही अमेजिंग FREE फीचर के बारे में बताने वाला हूँ जो 24/7 वर्किंग फीचर है, ठीक है, जिसमें आप अनलिमिटेड डाउट्स पूछ सकते हो। So that is Unacademy ask a doubt feature. तो जल्दी से मैं आपको एक डेमो करके बता देता हूँ कि कैसे आप डाउट पूछ सकते हो इस ऐप पर। सो गाइज देखिए, सबसे पहले हम Unacademy लर्निंग ऐप खोलेंगे। तो अगर आपके पास Unacademy लर्निंग ऐप नहीं है तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना। तो मैं यहाँ पे ओपन कर रहा हूँ Unacademy लर्निंग ऐप। अब आप टॉप लेफ्ट पे देखिए CBSE Class 9th लिखा है। तो इसी तरह से जब आप साइन अप करेंगे ऐप पर तो आपको अपना गोल सेलेक्ट करना है। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे जाना है ask a doubt. Okay, so आप आस्क अ डाउट पे जाएंगे। अब सबसे नीचे देखिए यहाँ पे लिखा है सबमिट योर डाउट। तो सबमिट योर डाउट में मैं चूज़ करूँगा चूज़ फ्रॉम गैलरी, क्योंकि मैंने ऑलरेडी क्वेश्चन की जो फ़ोटो है, ठीक है, अपनी गैलरी में रखी है। तो अब मैं गैलरी को सेलेक्ट करूँगा और ये वाला क्वेश्चन मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा। अगर आपकी पूरी असाइनमेंट होगी तो आप उसी को सेलेक्ट कर लेना और उस पर एक क्वेश्चन क्रॉप कर लेना। तो ये हमारा क्वेश्चन है जो मैंने क्रॉप कर लिया है। अब मैं यहाँ पे टिक करूँगा इसको, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चन मेरा अपलोड हो रहा है। ओके, सो अब मुझे यहाँ पे सब्जेक्ट चूज़ करना है, तो ये मैंने चूज़ कर लिया साइंस, कि ये जो मेरा सब्जेक्ट है साइंस है, ठीक है। सो अब देखो ये सोल्यूशन ढूंढ रहा है और देखिए विद इन फ्यू सेकेंड्स इसका सोल्यूशन मिल गया। अब मैं यहाँ क्लिक करूँगा व्यू सोल्यूशन और अब देखिए ये एजुकेटर आ गए हैं, ये हमें वीडियो सोल्यूशन देने वाले हैं।
Let's read the question. A force of 5 Newton gives a mass acceleration of 10 meter per second square and a mass m2 an acceleration of 20 meter per second square. What acceleration would it give if both the masses were tied together? Okay, so the question says a force of 5 Newton, so F is common, is equal to F by A, F is 5, A is 10, so it will be 1 by 2.
तो ये देखिए गाइज, मैं थोड़ा इसको फॉरवर्ड करके आपको दिखा रहा हूँ।
The masses, one is 1 by 2 and the another one is 1 by 4.
So m1.
Okay so guys देखिए आपको कितने जल्दी वीडियो सोल्यूशन मिल गया, ठीक है। तो जब वीडियो सोल्यूशन मिल जाता है तो सारे डाउट्स कितने जल्दी आसानी से क्लियर हो जाते हैं। तो ये फीचर आप भी बहुत ईजिली यूज़ कर सकते हो और अपनी स्टडीज़ को सुपर डुपर ईजी बना सकते हो। ओके गाइज, तो स्टार्ट करते हैं इजी एंड क्विक टिप्स के साथ। पहली टिप जो बहुत इंपॉर्टेंट है that is read the questions first. तो याद रखना, जब भी रीडिंग comprehension करोगे पहले क्वेश्चन पढ़ना, उसके बाद पैसेज पढ़ना शुरू करना। मैं ऐसा इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जब आप पूरा पैसेज एक साथ पढ़ देते हो और उसके बाद क्वेश्चंस पढ़ते हो तो अगेन आपको दोबारा से पैसेज पढ़ना ही पड़ता है और आपका टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है। तो जनरली आपने देखा होगा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमें पैसेज के स्टार्टिंग में मिल जाता है, फिर सेकंड क्वेश्चन का आंसर नेक्स्ट मिलता है, फिर थर्ड क्वेश्चन का आंसर उसके आगे मिलता है। तो अगर आप देखोगे क्वेश्चंस जिस सीक्वेंस में होते हैं पैसेज भी उस सीक्वेंस में होता है। तो बेटर है पहला क्वेश्चन पढ़ो, पैसेज पढ़ो, आंसर मिल गया, मार्क कर लो वहां पर, उसके बाद सेकंड क्वेश्चन पढ़ो और फिर उसके आगे पैसेज पढ़ो। तो इस तरीके से आपको करना है, इसलिए हमेशा क्वेश्चंस पहले पढ़ने। सेकंड जो बहुत इंपॉर्टेंट टिप है, अटेम्प्ट रीडिंग सेक्शन फर्स्ट, ठीक है। Mostly I have seen students की वो क्या करते हैं, लिटरेचर पहले कर लेते हैं। लिटरेचर आपको आती है, अगर आपके पास एंड में कम टाइम भी बचेगा एटलीस्ट आपको पता है क्या लिखना है, आप जल्दी जल्दी लिख सकते हो। बट रीडिंग comprehension में ऐसा नहीं होता। रीडिंग comprehension में आपको एनालाइज करना पड़ता है, पैसेज पढ़ना पड़ता है, क्वेश्चंस पढ़ने पड़ते हैं और उसके लिए चाहिए होता है एक फ्रेश माइंड की ज़रूरत, ठीक है। तो बेटर स्टार्टिंग में ही रीडिंग comprehension कर लो, ठीक है, क्योंकि आपका तब फ्रेश माइंड होता है और जनरली जब आप कुछ चीज़ पढ़ रहे होते हो, ठीक है, वो आपके माइंड में भी जाएगी जब आप स्टार्टिंग में वो करोगे। और इसका एक और इम्पॉर्टेंट रीज़न है कि मैं क्यों बोल रहा हूँ कि पहले रीडिंग सेक्शन करो, वो आपको टिप थ्री में मिलेगा कि आप अपना यूटिलाइज करो फर्स्ट फिफ्टीन मिनट्स जो रीडिंग टाइम मिलता है। तो सीबीएसई स्टूडेंट्स को तो पता ही होगा, स्पेशली eight nine tenth eleven twelfth के स्टूडेंट्स, कि जब भी आप पेपर में बैठते हो आपको पहले पंद्रह मिनट फिफ्टीन मिनट्स मिलते हैं reading time. So it's better है वो पंद्रह मिनट यूटिलाइज कर लो अपना रीडिंग comprehension सॉल्व करने में। एक बार ओवरऑल पेपर देख लो और उसके बाद कोशिश करो कि रीडिंग comprehension आप के कुछ क्वेश्चंस आप उसी पंद्रह मिनट में पहले से अपने माइंड में बिठा के रख लो। ऑब्वियसली तब आप लिख नहीं सकते, ठीक है, बट आप उसके आंसर्स ढूंढ सकते हो, ठीक है। लाइक कोई वर्ड मीनिंग ढूंढना है या देखना है कौन सा आंसर कहाँ पर है, तो वो पंद्रह मिनट आप यूटिलाइज कर सकते हो और जैसे बेल आपकी बजेगी उसी वक्त आप जल्दी से अपना रीडिंग comprehension स्टार्ट कर सकते हो। Fourth, overlook unknown difficult words. तो देखो रीडिंग comprehension में काफ़ी ऐसे वर्ड्स होते हैं जो हमें नहीं समझ आते, सो डोंट वरी, हो सकता है आपके क्वेश्चन आंसर्स में वो नहीं यूज हो रहा हो। तो अगर कोई ऐसा डिफिकल्ट वर्ड दिखता है तो ज़्यादा उस पर टाइम नहीं वेस्ट करना, आगे बढ़ना है और नेक्स्ट क्वेश्चन पे आना है, ठीक है। सो क्वेश्चन पढ़ो, और आंसर्स अपने करते रहो। अगर कोई ऐसा सेंटेंस नहीं समझ आ रहा comprehension में तो उसको छोड़ दो, ठीक है। नेक्स्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डोंट यूज प्रायर नॉलेज। तो बेसिकली रीडिंग comprehension में आपको एग्जामिनर जज कर रहा होता है कि जो आपने पढ़ा है उसके बेसिस पे आप कितना एनालिसिस करते हो। तो आपकी अगर उसी टॉपिक से रिलेटेड कोई पहले से नॉलेज है तो आपको आंसर में वो कभी मेंशन नहीं करना, आपको वही चीज़ें मेंशन करनी है जो क्वेश्चन में गिवन है। सपोज, सॉरी, जो comprehension में गिवन है। सपोज आपको पोल्यूशन पे कोई पैसेज आ जाता है और आपसे पूछा है कि इफेक्ट्स ऑफ पोल्यूशन बताओ, तो आप वो इफेक्ट्स ऑफ पोल्यूशन नहीं लिखोगे जो आपको पता है, क्योंकि ये रीडिंग comprehension है, आपको पैसेज के बेसिस पे आंसर करने हैं, आपको वही इफेक्ट्स ऑफ पोल्यूशन लिखने पड़ेंगे जो आपके गिवन होंगे, अ, comprehension में। And sixth, all combined tips को मिला के मेरी सिक्स टिप है कि try to do smart work. भाई हार्ड वर्क करने की ज़रूरत नहीं है, तीन तीन चार चार बार पैसेज पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इंग्लिश का पेपर लेंथी होता है, छूट जाता है, स्मार्ट वर्क करो, क्वेश्चन पढ़ो पहले फिर आंसर करो। कोई भी डिफिकल्ट वर्ड आता है उसको ओवरलुक, ओवरलुक कर लो, ठीक है, इतनी टेंशन मत करो। अभी मैं बताऊंगा भी अगर आपको वर्ड मीनिंग्स फाइंड आउट करने हैं तो कैसे करने हैं कि एग्जाम्पल के साथ, और उसके साथ साथ स्मार्ट वर्क में अगेन स्मार्टनेस दिखाओ, रीडिंग टाइम को यूटिलाइज करो comprehension SOLVE करने में। सो ये सारी टिप्स आप यूज करना। चलो कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये एक आपका comprehension का एक मैंने पैराग्राफ लिया, ठीक है। ऑब्वियसली पूरा comprehension में एक साथ स्क्रीन पे नहीं दिखा, दिखा सकता, तो मैंने एक सपोज आपका पैराग्राफ लिया है, स्टार्टिंग पैराग्राफ मान लो। अब लिखा है where was the Swachh Bharat run organised, ठीक है। सपोज अगर आप पहले पूरा पैसेज पढ़ते हो तो आपको पहले पूरा पैसेज पढ़ना पड़ता, पूरा पैराग्राफ पढ़ना पड़ता, फिर आप क्वेश्चन पे आते। अगर अब आप ये टेक्निक फॉलो करोगे कि पहले आप क्वेश्चन पढ़ो, तो यहाँ पे लिखा है where was the Swachh Bharat run organised, ये हमने क्वेश्चन पढ़ा। अब हम पैसेज पढ़ते हैं, a Swachh Bharat run was organised at the Rashtrapati Bhavan. तो ये जस्ट मैं एग्जांपल दे रहा हूँ कि आपका ए को आप, अ, टिक कर दोगे। और इस बार C B S E 9, 10th, 11, 12th चारों क्लासेस में comprehension में सिर्फ एम सी क्यूज आ रहे हैं, ठीक है। तो एम सी क्यूज ही आपको SOLVE करने हैं, ठीक है। तो देख लो आपका फ़ायदा क्या हुआ पहले क्वेश्चन पढ़ने का कि आपको फर्स्ट लाइन में ही आंसर मिल गया, ठीक है। तो ज़रूरत नहीं है एक्स्ट्रा रीड करने की या पहले सारा रीड करने के बाद क्वेश्चन पढ़ने की। अगर फर्स्ट लाइन में आंसर मिल गया, यहाँ पे आंसर किया, फिर सेकंड क्वेश्चन पे आ गए। ओके, सो इसका आंसर ए राष्ट्रपति भवन है। Next, who open the first true US pizzeria in 1905? Suppose इस तरह का क्वेश्चन आता है जहां पे कोई ईयर मेंशन है, तो मैं आपको बहुत अच्छी ट्रिक बता रहा हूं। Look for this keywords, keywords ढूंढो। सपोज 1905 नंबर है, डिजिट है, ये इजीली आपको पैसेज में मिल जाएगा। तो आंसर ढूंढना है तो जल्दी से पैसेज में देखो 1905 कहाँ लिखा है। सो, अगर हम देखें तो हमें सेकंड लास्ट लाइन में देखो यहाँ पे 1905 मिल गया।
अब इस के आसपास के सेंटेंसेस पढ़ लो, तो सपोज यही वाला सेंटेंस पढ़ लेते हैं, Gennaro Lombardi open the first to US pizzeria 1905। तो देखो गेनारियो लंबार्डी बी हमें आंसर मिल गया। सो जो मेन कीवर्ड होता है उसको ढूंढो पैसेज में। नेक्स्ट इस तरह के क्वेश्चंस भी बहुत आते हैं। The synonym of circle used in paragraph 3 is, कि जो सर्कल वर्ड आपका पैराग्राफ 3 में यूज हुआ है उसका सिमिलर मीनिंग क्या है। ग्रुप है, बैंड है, रोटेट है, सराउंड है। अपनी प्रायर नॉलेज यूज नहीं करनी है कि आपको अपने हिसाब से जो मीनिंग लगता है वहां पे टिक कर दो। एक बार देखो सर्कल को पैसेज में कहाँ यूज हुआ है, ठीक है। तो सपोज आपको पैराग्राफ 3 भी दिया हुआ है और यही आपका पैराग्राफ 3 है। सो अब हम पढ़ते हैं, देखिए सेकंड लाइन में यूज हुआ है आपका सर्कल, तो एक बार पैसेज पढ़ते हैं। Next in our space neighbourhood come Saturn, it is well known for the series of beautiful rings that circle it. मतलब बताया गया है कि जो सैटर्न है उसके आसपास ब्यूटीफुल रिंग्स होती हैं जो उसको सर्कल करती हैं। तो यहां से हमें क्लियरली पता चल रहा है इसका आंसर क्या है, सराउंड, कि ब्यूटीफुल रिंग सैटर्न को सराउंड करती है, ग्रुप नहीं करती, वो रोटेट नहीं करती। ऑब्वियसली रिंग्स की वजह से सैटर्न हमारा रोटेट नहीं होता है। बैंड नहीं करती, बैंड से कोई मीनिंग ही नहीं बन रहा है। तो जब आपने पैसेज पढ़ा तो सर्कल इट का आपको समझ आ गया सराउंड इट, की जो सैटर्न के आसपास रिंग्स हैं उसको वो क्या करती है, सराउंड करती है। तो गाइज इसी तरीके से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, स्मार्ट वर्क यूज करना है और जो जो मैंने टिप्स बोली थी वो ज़रूर फॉलो करना, आपका पैसेज बहुत अच्छे से सॉल्व हो जाएगा। So thank you guys for watching my video. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ गई है तो इसको लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर कर दो और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। और अगर पहली बार मेरे चैनल पे आए हो तो बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर देना, क्योंकि आगे आने वाली वीडियोस की भी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। ओके गाइज, सो अगर आप मुझसे कनेक्ट करना चाहते हो Telegram पे, Instagram पे, ईमेल आईडी पे, Facebook पे, तो सबके लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, यहाँ पे मुझे फॉलो कर लो और आप मुझे यहाँ पे पर्सनल डाउट्स भी अपने भेज सकते हो। I will definitely reply to you guys. So thank you guys, have a nice day. मिलते हैं जल्दी एक न्यू वीडियो के साथ।